हेलो दोस्तों इस वीडियो में हम आपको ओताने वाले हैं कि अगर मोबाइल का डाटा आन है लेकिन सो नहीं कर रहा है जैसे कि देखिए हमारा डाटा आन है फिर भी उपर कुछ भी नहीं दिखा रहा है तो कैसे इसे सही करेंगे तो इसके लिए आपको मोबाइल के सेटिंग में जाना है फिर आपको यहां पर मोवाइल नेटोर किया सीम कार्ड एंड मोवाइल डाटा का ओप्षन मिलेगा इस ओप्षन पे क्लिक करना है क्लिक करने के बाद यहां पर देखिए कालिंग और इंटरनेट का ओप्षन मिलेगा तो इंटरनेट वाले ओप्षन पे क्लिक करन इतना आप जैसे कि कर लेते हैं फिर आगे आपको क्या करना है उपर यहां सीम 1 सीम 2 मिल जाएगा जिस सीम में रिचार्ज रहेगा उस पे क्लिक करना है तो हम सीम 1 पे क्लिक करते हैं फिर आपको यहां पर एक ओप्षन मिलेगा डाटा रोमिंग का इसे आपको चालू कर देना है turn on कर लेना है इतना करने बाद यहां पर दीखिए एक आप्टन मिलेगा access point name का इस option पे click करना है फिर आपको उपर three dot का option मिलेगा देखिए अभी कोई वी network तो three dot पे click करना है फिर reset access point पे click करना है फिर आपको reset पे click कर देना है तो यहां पर दीखिए reset हो चुका है अब simply हम बैक आजाते हैं बैक आने के बाद यहां carrier ओले option पे click करना है देखिए उपर network हमारा आ चुका है data भी on है और so कर रहा है अगर यहां पर यह autophilic नहीं रहेगा यहां से बंद रहेगा तो इसे आपको चालू कर देना है अगर यह बंद रहेगा आप इसे चालू करेंगे तो दो-चार सिकेंड का देखिए वक्त लगेगा तो आप wait कर लेना फिर आपको बैक आ जाना है देखिए हमारा data भी आन है और उपर so भी कर रहा है इतना आप जैसे कर लेते हैं फिर एक बार अपने mobile को restart कर लेना या switch off करके switch on कर लेना आपकी problem से ही हो जाएगी फिर आप internet चला पाएंगे तो गाइस आज वडम बस इतना ही वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए थैंक यू